A very good morning to all of you. आज मैं आज का टॉपिक इम्यून सिस्टम स्टार्ट करने से पहले आपको बताऊंगा कि मुझे बचपन में निमोनिया हो गया था, जिससे मैं 12 साल तक ग्रस्त रहा और 2-3 साल पहले फिर से मुझे वही दिक्कत आनी शुरू हुई। तो जब मैंने इसका चेकअप करवाया तो डॉक्टर्स ने मुझे बताया कि मेरा immunity level जो है वो बिल्कुल डाउन हो चुका है। जो मेरा बीपी रहने लग गया था वो 150 टू 210 तक रहने लग गया था, जो एक बहुत ही डेंजर लेवल पे था। और डॉक्टर्स कहते थे कि जो डिसीज़ मुझे इस उम्र में हो हुई है वो डिसीज़ लगभग एवरेज इंडिया में अबव 55 इयर्स के पर्सन को होती है। तो with the precautions and help of doctors, some medicines and exercises, मैंने अपने आप को बहुत ही जल्दी रिकवर कर लिया और आज मैं बिल्कुल ही नॉर्मल और हेल्दी हूँ। तो आज उन सभी प्रिकॉशंस और एक्सरसाइजेस के बारे में भी बताऊंगा मैं आपको। सबसे पहले जानते हैं हम इम्यून सिस्टम क्या है। इम्यून सिस्टम क्या है? इम्यून सिस्टम हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता है, यानी वो क्षमता जो हमारे शरीर को रोगों से लड़ने में मदद करती है, बाहर से आने वाली बीमारियों से हमारे शरीर को बचा कर रखती है। अब इसके अंदर सबसे इम्पोर्टेंट क्या होता है? डब्ल्यूबीसी, श्वेत रक्त कोशिकाएं, जो वाइट ब्लड सेल्स होती हैं, जिन्हें हम ल्यूकोसाइट्स भी कहते हैं। इम्यून सिस्टम के अंदर डब्ल्यूबीसी पाई जाती हैं। इनके दो भाग होते हैं, एक तो होता है फार्माकोसाइट्स और दूसरी होती है T and B cells. Phagocytes का काम क्या होता है कि मान लीजिए आपके शरीर, आपको किसी मच्छर ने काटा, मच्छर के काटने से उसके क्या थे, जब उसने आपके शरीर के अंदर अपना सलाइवा घेरा तो क्या थे, कुछ कीटाणु उसके शरीर से आपके शरीर के अंदर आ गए। जैसे ही वो अंदर आते हैं हमारे शरीर को पता लग जाता है। कैसे पता लग जाता है? हमारे शरीर का तापमान बढ़ जाता है, टेम्परेचर क्या है, इंक्रीज हो जाता है। जैसे शरीर को पता लगता है कि किसी भी बाहर के जीव ने, जीवाणु ने, वायरस ने हमारे शरीर के ऊपर क्या है, हमला कर दिया है, तो हमारा शरीर क्या करता है, अपने शरीर, हमारा शरीर अपने शरीर का क्या करता है, तापमान बढ़ा देता है। मस्तिष्क हमारे शरीर को संदेश देता है कि जी आप तापमान बढ़ा दीजिए, क्योंकि ज़्यादातर जो वायरसेस और बैक्टीरिया होते हैं, जो जीवाणु और विषाणु होते हैं, वो क्या है, ज़्यादा तापमान में अपने आप ही मर जाते हैं। ठीक है जी। तो जैसे मैसेज जाता है, फार्माकोसाइट्स क्या करते हैं, उसी दौरान तुरंत तभी एक्टिव हो जाते हैं, चौकन्ने हो जाते हैं और उन जीवाणु को, विषाणुओं को ढूंढकर मार देते हैं।
और टी और बी सेल्स का काम भी ऐसा ही है। बी सेल्स क्या है, टी सेल्स के पास संदेश ले के जाते हैं कि हमारे शरीर के ऊपर क्या हुआ है, हमला हुआ है। तो टी सेल्स क्या करते हैं, उन जीवाणुओं को, परजीवियों को, विषाणुओं को ढूंढते हैं और उन, उनको मारकर ख़त्म कर देते हैं। और क्या है, शरीर को उनके बारे में पूर्ण रूप से संदेश दे देते हैं ताकि अगर भविष्य में वो विषाणु कीटाणु हमारे शरीर पर हमला करें तो हमारा शरीर क्या है, पहले से ही उनके, उनसे लड़ने के लिए क्या रहे, स्वस्थ रहे। तो ये होता क्या है, हमारे शरीर के अंदर क्या है, एंटीबॉडीज़ होती हैं। एंटीबॉडीज़ कैसे ताले और चाबी की तरह काम करती हैं। हर एक एंटीबॉडी का एक यूनिक कोड होता है जिसे हम क्या कहते हैं, लोक। ये लोक क्या करता है, ये इस लोक के ऊपर जो कोई विषाणु या कीटाणु आएगा, हर एक लोक का अपना एक स्पेसिफिक होता है। जैसे एक ताले के अंदर एक ही चाबी लगती है, ऐसे ही हर एंटीबॉडी पर कोई ना कोई क्या है, विषाणु फिट होता है। और जब वो उस पर फिट हो जाता है तो एंटीबॉडी क्या करती है, केमिकल्स के द्वारा इसको क्या कर देती है, इसको मार देती हैं। ठीक है जी। इन्हीं प्रक्रियाओं को कारण डब्ल्यूबीसी को हम सोल्जर सेल भी यानी सैनिक भी कहते हैं हमारे शरीर का। इनका जन्म लीवर और अस्थि मज्जा और स्पीलन, प्लीहा, लीवर, बोन मैरो और स्पेलन के अंदर होता है, प्लीहा के अंदर होता है। ये हमारे शरीर के अंदर रोज ही बनती रहती हैं। ये शरीर की सबसे बड़ी कोशिकाएं होती हैं और सबसे कम होती हैं। ठीक है जी। अब इसके लिए क्या-क्या हमें करना चाहिए। अब जैसे ही कोरोना वायरस आया हुआ है, वो भी क्या है, एक वायरस है। अब बात आती है कि इससे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए। जो डॉक्टर्स ने मुझे उपचार बताए थे, जो मैंने नियमित रूप से करे और एक जीव विज्ञान का शिक्षक होने के नाते भी जो मेरा आप लोगों को बताने का फ़र्ज है, वो क्या था। सबसे पहले मैंने ली थी, डॉक्टर्स ने मुझे बताया था डेली ग्रीन टी लेने के लिए। ग्रीन टी क्यों लेनी चाहिए? ग्रीन टी के अन, क्या है, एक एंटीऑक्सीडेंट है। काफ़ी मात्रा में उसके अंदर क्या है, ऑक्सीजन भी पाई जाती है। एंटीऑक्सीडेंट है जो क्या करती है, हमारे शरीर के अंदर ऑक्सीजन की मात्राओं को बढ़ाती है। दूसरी वो एंटीसेप्टिक है, यानी उसके अंदर खुद ही क्या है, वो एंटीसेप्टिक है जो खुद ही घाव भरने वाली है, जिससे हमारे शरीर के अंदर जो भी विषाणु और कीटाणु होते हैं उनके मारने में ये प्रभावी होती है। अब इसके लाभ क्या-क्या हैं। अगर आप ग्रीन टी रोज़ सेवन करते हैं, ग्रीन टी आपको लेनी कैसे है, एक बर्तन के अंदर पानी लीजिए, उस पानी को जैसे हम चाय के लिए खद्दा लगाते हैं, उसके अंदर ना दूध डालना है और ना चीनी डालनी है, उसका खद्दा लगाइए, थोड़ी सी ग्रीन टी डालिए, ठीक, थोड़ी सी ग्रीन टी, आधे चम्मच से भी थोड़ी सी कम ग्रीन टी डालिए और उसको क्या करिए, उस पानी में हल्का सा खद्दा लगवाइए। पूरा खद्दा नहीं लगाना, पूरा उबाल नहीं देना है, हल्का सा खद्दा लगवाइए लगवाइए और उसको छान कर सुबह खाली पेट पी लीजिए और शाम को खाली पेट पी लीजिए। और उसको पीने के बाद आधे घंटे तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। अगर आप नियमित रूप से ये प्रक्रिया दस दिन भी करोगे तो आप देखोगे कि आपके शरीर के अंदर क्या है, एक नई ऊर्जा का क्या होगा, संवान होगा, संपादन होगा। आपको खुद ही दिखेगा कि जैसे आपके अंदर एक नया जोश आने लग गया है, क्योंकि ये क्या है, हमारे शरीर के अंदर डब्ल्यूबीसी के बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। जो ग्रीन टी है, ये कैंसर के जो कीटाणु होते हैं उनको भी मारती है, कैंसर सेल्स को मारती है, एलर्जी की समस्याओं को दूर करती है, जो आपकी एलर्जी की समस्याएँ हैं उनको दूर करती है, आपके लीवर को क्या रखती है, हेल्दी रखती है। अभी जैसे मैंने बताया कि लीवर के अंदर ही क्या है, डब्ल्यूबीसी बन रही है। अगर आपका लीवर हेल्दी रहेगा तो क्या रहेगा, डब्ल्यूबीसी ज़्यादा बनेगी और रोगों से लड़ने में आपकी ज़्यादा सहायता करेंगी और बीमारियां आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगी। दूसरा जो घरेलू नुस्खा है वो है नुस्खा है वो है टर्मरिक मिल्क, हल्दी का दूध। अब जैसे आप सभी को पता है हल्दी बहुत ही लाभदायक है, हमें सभी को पता है हल्दी क्या है, एंटीबायोटिक है। हल्दी एंटीबायोटिक है, एंटीसेप्टिक है और एंटीऑक्सीडेंट भी है, जिसके कारण क्या है, हल्दी कैसे कैसी हमारी मदद करती है। हल्दी के अंदर इतने गुण होने से ये भी क्या है, हल्दी भी जो हमारे शरीर के अंदर वायरस और बैक्टीरिया आते हैं, जो भी हमारे शरीर के अंदर वायरस और बैक्टीरिया आते हैं, उनको क्या है, नष्ट करने में, उनको मारने में मदद करती है। अब हल्दी का दूध कैसे लेना है? आपको सुबह और शाम, सुबह और शाम को रोज़ाना, शाम को रात को सोते वक्त भी आप ले सकते हो, एक ग्लास गर्म दूध, ठीक है जी, एक गिलास गर्म दूध के अंदर एक से आधा चम्मच हल्दी डालकर हल्दी डालकर रोज़ाना इसका सेवन करना है। अगर आप ये करोगे तो आप देखोगे आपके शरीर के अंदर जो बीपी की समस्या है, जो आपके शरीर के अंदर जो आपको खांसी होती है, कफ होती है, जो बलगम बनती है, जो सांस लेने में ब्रीथिंग की आपको रेस्पिरेशन की प्रॉब्लम है, वो सब कुछ दिन में क्या है, अपने आप दूर हो जाएँगी। क्योंकि ये सब क्या है, एंटीबायोटिक है, एंटीसेप्टिक है, ये हमारे शरीर के खून को भी साफ रखती हैं और डब्ल्यूबीसी बनाने में मदद करती हैं। और साथ ही साथ इनके अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन और विटामिन्स भी पाए जाते हैं, जो कि जैसे कि विटामिन सी बहुत ज़्यादा मात्रा में इन दोनों के अंदर पाया जाता है। तीसरी आती है आपकी ब्रोकली, जिसे हम हरी फूल गोभी भी कहते हैं, हरी फूल गोभी भी कहते हैं। अब इसके अंदर इतनी मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है और एंटीसेप्टिक पाया जाता है, जितना आपको एक ब्रोकली के अंदर इतना प्रोटीन है जितना आपका एक किलो कोई प्रोटीन का डब्बा होता है। एक ब्रोकली के अंदर एक किलो प्रोटीन के डब्बे जितनी, यानी या फिर देसी भाषा में बात करें तो एक किलो पनीर जितनी शक्ति क्या है एक ब्रोकली के अंदर होती है, एक किलो पनीर जितनी। अब ब्रोकली खाने के लाभ क्या है? ब्रोकली खाने, ब्रोकली को खाए कैसे? ब्रोकली को आप उबाल लीजिए। ब्रोकली को आपको पाँच से दस मिनट से ज़्यादा पानी में नहीं उबालना है। ब्रोकली को पाँच से दस मिनट पानी में उबालने के बाद उसको क्या है, अच्छे से धोकर खा लीजिएगा। जब आप उसे बीच से काट कर खाएँगे तो जो उसके अंदर लिक्विड होता है, जो लिक्विड है उसके अंदर इतना प्रोटीन है कि वो आपके शरीर के को इतनी क्षमता देता है जितनी ताकत आपको एक किलो पनीर या एक किलो चने खाने से मिलती है। साथ ही साथ ये आपको एलर्जी से बचाएगा, ठीक है जी, वायरस के रोगों से बचाता है, बैक्टीरिया के रोगों से बचाता है और आपके immunity level को immunity level को ज़ीरो से हंड्रेड तक मात्र एक हफ्ते के अंदर बढ़ा देगा, इन अ वन वीक।
और मैं, मेरी कुछ सलाहें हैं कि जो सब्जियाँ हैं, हरी सब्जियाँ, जितना कम हो सके उनमें उतना कम छोंक लगाइए और हो सके तो उबली हुई सब्जियों का ही सेवन कीजिए। उबली हुई सब्जियों के सेवन करने से क्या रहेगा कि आपका पाचन तंत्र जो है वो क्या रहेगा, ठीक रहेगा, वो सब्जियों को आसानी से पचा पाएगा। अगर उसके अंदर जा, वो ज़्यादा छोंक वाली होंगी, तड़के वाली होंगी, तेल होगा, तो क्या होगा कि जो आपका पाचन तंत्र है वो सही से काम नहीं कर पाएगा और जिसके कारण आप अन्य कई रोगों से घिर जाओगे, जिससे आपका शरीर वायरस और बैक्टीरिया से सही से नहीं लड़ पाएगा। इसलिए भी आजकल आपको क्या है, सब्जियों का भी, उबली हुई सब्जियों का ही सेवन करना चाहिए। साथ में जो कुछ फ्रेज है, आप अगर आपको स्वस्थ रहना है, खासकर इस समय में रहना है, तो कुछ समय के लिए स्मोकिंग को छोड़ दीजिए, धूम्रपान ना करें, शराब का सेवन ना करें, मांस अंडा ना खाएं एवं नियमित रूप से प्राणायाम करें और जो हमें बताई जा रही हैं जो सावधानियाँ हैं उन्हें बरतें, जैसे कि लोगों से दूरी बनाए रखें, किसी से हाथ ना मिलाएं, खांसते वक्त किसी कपड़े का इस्तेमाल करें, अपने हाथ को जितना कम हो सके अपने मुंह पर लगाएं। अगर आप इन सभी प्रक्रियाओं का ध्यान रखेंगे तो आप स्वस्थ रहेंगे, आपका कोई रोग कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। क्योंकि किसी भी रोग को लड़ने की, उससे ठीक होने की, उससे फाइट करने का सबसे पहला नियम है उससे बचाव। तो मैं आशा करता हूं कि आप सब घर रहें, स्वस्थ रहें। हम जल्द ही इस महारोग से बाहर निकलकर फिर से एक साथ बैठेंगे, बात करेंगे, फिर से वही जीवन जिएंगे जो पहले हम जी रहे थे।
के अंदर जितना हो सके आपको ज़्यादा से ज़्यादा लहसुन और अदरक का, लहसुन और अदरक का इस्तेमाल करना है। क्यों? क्योंकि लहसुन को हम इम्यूनिटी बूस्टर भी कहते हैं। पुराने समय में जब कोई व्यक्ति जुकाम, खांसी या बुखार से ग्रस्त होता था, पीड़ित होता था, तो उसे नीम का काढ़ा, लहसुन का सेवन और हल्दी का दूध पीने की ही सलाह वैद्यों के द्वारा दी जाती थी, क्योंकि इनके अंदर इतनी ज़्यादा मात्रा में एंटीसेप्टिक प्रोट और विटामिन्स पाए जाते हैं कि जो हमारे शरीर को किसी भी भयंकर से भयंकर बीमारी में लड़ने के लिए मदद करते हैं और हमारे शरीर के अंदर जो ब्लड का सर्कुलेशन है उसे इतना इतना साफ और स्वस्थ कर देते हैं कि हमारे शरीर के अंदर किसी भी प्रकार का कीटाणु जीवित नहीं रह सकता।